मिलवाते हैं Umesh Gopinath jadhav के साथ, जो कि पेशे से संगीतकार हैं। पुलवामा अटैक के वक्त उमेश गोपीनाथ ने एक अनूठा सा प्रण लिया। प्रण क्या है श्वेता?
बिल्कुल, आपको बता दें कि उस दौरान पिछले पांच साल से उमेश देश भर में घूम घूम कर शहीदों के आंगन से मिट्टी इकट्ठा कर रहे हैं और इस मिट्टी से भारत के नक्शे के आकार का मेमोरियल बनवाने की कोशिश कर रहे हैं।
उमेश जी पिछले पांच साल से शहीदों के आंगन की मिट्टी तो इकट्ठा कर ही रहे हैं, लेकिन इस पूरे सफर में इनकी गाड़ी भी सैनिकों के वॉर्स के प्रतीकों से भर चुकी है। इस गाड़ी में ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो उन सैनिकों की याद दिलाती हैं जिन्होंने अपना सर्वोच्च बलिदान दिया, उन लड़ाइयों की याद दिलाती हैं जो देश के लिए लड़ते हुए सैनिकों की शहादत उन लड़ाइयों में हुई।
मैं यहाँ से चालू करना चाहता हूँ कि जो लौट के घर ना आए, ये ट्रैवल उन वीरों के लिए था जिन्होंने हमारा आज के लिए उनका कल उन्होंने जो कुर्बान दिया। ये मेरी गाड़ी नहीं है, मैं इसे बोलता हूँ ये देश की गाड़ी है, क्योंकि ये राष्ट्र के लिए समर्पित है। और इस गाड़ी में ये खासियत बोलना चाहता हूँ कि अकेला निकला था मैं मुसाफिर, लोग मिलते गए और कारवां बनता गया। ये गाड़ी बिल्कुल एक साधार-, साधारण गाड़ी थी और यहाँ पर मैं एक छोटा पोस्टर लगाया था मैंने कि मंड्या से पुलवामा <clears throat> दो, नौ अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को ग्रुप सेंटर सीआरपीएफ बैंगलोर से मैं निकला हूँ।
सिंपल गाड़ी
चौदह फरवरी बीस बीस को पुलवामा जो स्मारक बना है वहां पर मैंने मिट्टी दी। और ये आप इसमें देखेंगे कि नेशन फर्स्ट है, वो एमओ बॉक्सेस है। उसके बाद में ये जो, अ, लाइट्स आप देख रहे हैं ये आर्मी के जीप्स में होता है, उनके ट्रक्स में होता है। ये सभी यूनिट ने विथ रिस्पेक्ट उनके वीरों के लिए उन्होंने, इसलिए ये गाड़ी इतनी आपको सजी हुई दिख रही है। ये फोन एक, अ, ब्रिगेडियर सर ने मुझे विथ रिस्पेक्ट दिया, this was use in the Kargil war. और ये सम्मान है कि गाड़ी इसलिए नहीं सजी है कि इसके ऊपर ये सारी लगी है, सम्मान इसलिए कि ये सभी जंग में वर्ल्ड वॉर वन से लेके अब तक जो जो जंग में इस्तेमाल हुई है उनके ये प्रतीक है।
जी, कई सारे स्टिकर्स हम लोग देख पा रहे हैं, क्या फैमिलीज ने लगाए हैं गाड़ी में?
ये, ये आप अगर देखेंगे यहाँ पर, आ, मैं बताना चाहता हूँ ड्यूटी अनटू डेथ जो हो बीएसएफ का था, ये लोगों का ये था कि हम फौजी है, you know once a soldier always a soldier. यहाँ पर आपको दिखेगा कि जय हिंद जय भारत और कर चले हम फिदा जानो तन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। तो ये एक प्रतीक है, ये अपने आप में एक भारतीय का एक परंपरा की असंभव को संभव करने की कोशिश है।
हाँ, और ये हम कई सारी कैप्स देख पा रहे हैं, ये क्या है?
<coughs> ये सभी, अ, जो जो ऑफिसर्स मिले, जो यूनिट्स मिली है, जो उनकी पलटन मिली है, उन्होंने ये सियाचिन बेस कैंप से मैंने मिट्टी ली है कि माइनस फिफ्टी फाइव डिग्रीज में हमारे वीर हमारे देश की रक्षा कर रहे हैं। ये, अ, जो सभी फोर्सेस का रिस्पेक्ट है। और मैं ये बोलना चाहती हूँ, ये रिस्पेक्ट जो है ये देते नहीं है, इसे कमाना पड़ता है।
तो ये पूरी गाड़ी एक तरह से प्रतीक चिन्ह बन चुकी है शहीदों की, उन तमाम युद्ध की जो हमारे सैनिकों ने लड़ी। ये मिट्टी आप देख ही रहे हैं किस तरह से गाड़ी में रखी गई है, कलश में मिट्टी लेकर ये आए हैं और तमाम तस्वीरें भी इसमें आप देख रहे हैं शहीदों की, और ये कह रहे हैं कि ये एक तरह से मंदिर है इनका। तो एक सैनिक तो अपना सर्वोच्च बलिदान देकर चला जाता है, लेकिन उसके पीछे उसके परिवार के पास जब इस तरह से एक कॉमन मैन पहुंचता है तो जाहिर तौर पर ये उस परिवार के लिए एक और गौरव का क्षण होता है कि उनके लाल को अब तक लोग याद कर रहे हैं।